तो दोस्तों Navy ssr के लिए मैथ के सिलेबस के बारे में आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। तो चलिए जानते हैं दोस्तों।
तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले है हमारा अलजाबरा। तो अलजाबरा में बहुत सारे चैप्टर होते हैं, जैसे आपको sequence and series, complex number, quadratic equation, permutation and combination, binomial theorem, determinant and matrix, logarithm and exponentials. Means कुल मिला के आपको अलजाबरा में ये सात चैप्टर देखने को मिल जाते हैं और ये सातों जो चैप्टर हैं आपके लिए इम्पोर्टेंट होते हैं, चाहे आप इंडियन एयरफोर्स के एग्ज़ाम दे रहे हो, चाहे आप Indian Navy के एग्ज़ाम दे रहे हो। तो ये अलजाबरा वाला जो आपका पार्ट होता है वो सबसे ज़रूरी होता है। उसके बाद सेकंड में आता है आपका ट्रिगोनोमेट्री। तो ट्रिगोनोमेट्री में जो ट्रिगोनोमेट्री है उससे आप वो ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है, लेकिन हाइट एंड डिस्टेंस थोड़ा सा इम्पोर्टेंट होता है। लेकिन कभी कभार दोनों से आपको एक एक क्वेश्चंस देखने को मिल जाते हैं, मीन्स इससे आपको दो क्वेश्चंस देखने को मिल जाते हैं। तो आप इन दोनों चैप्टर को पढ़ लेंगे तो आपके लिए ठीक रहेगा। अब चलिए हम आगे बात करते हैं कैलकुलस के बारे में। तो ये जो है हमारा कैलकुलस, तो कैलकुलस में भी हमारे बहुत सारे चैप्टर देखने को मिल जाते हैं, जैसे function, limit, differentiation, increasing and decreasing. अगला है हमारा इंटीग्रेंट, इंटीग्रेशन एंड इंटीग्रल। अगला जो हमारा चैप्टर है वो है डिफिनिट इंटीग्रल। उसके बाद आपका एरिया से क्वेश्चंस देखने को मिल जाता है और फिर डिफरेंशियल इक्वेशन से आपको क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं। तो कुल मिला के जो कैलकुलस है उससे आपको आठ टॉपिक से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। अगला जो आपका टॉपिक होता है वो होता है को कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री। तो कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में आपका coordinate geometry and parabola, ellipse and hyperbola से क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं। तो ये जो दो पार्ट हो वो दोनों ही आपके लिए इम्पोर्टेंट होते हैं, क्योंकि दोनों चैप्टर से आपको क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं आपके एग्जाम में। अगला है आपका सेट थ्योरी, उसके बाद वेक्टर एंड फिर प्रोबेबिलिटी से भी क्वेश्चंस देखने को आपको मिल जाते हैं। तो इन तीनों से भी आपको एक एक क्वेश्चंस देखने को मिल जाते हैं। तो दोस्तों ये रहा कुल आपका जो है सिलेबस। जैसे कि आपसे मैंने बताया कि अलजाबरा जिससे आपको सात से आठ क्वेश्चंस देखने को मिल जाते हैं, ट्रिगोनोमेट्री से आपको दो क्वेश्चंस देखने को मिल जाते हैं, वहीं पे आपका जो कैलकुलस है उससे भी आपको छः से सात क्वेश्चंस देखने को मिल जाते हैं और फिर जो कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री है इससे आपको दो से तीन क्वेश्चंस देखने को मिल जाते हैं और फिर ये तीनों को मिलाकर एक एक क्वेश्चंस मीन्स आपको तीन क्वेश्चंस देखने को मिल जाते हैं। तो ये सब मिला के आपको टोटल 25 नंबर के क्वेश्चंस एग्जाम में देखने को मिल जाते हैं, चाहे एयरफोर्स का एग्जाम हो चाहे फिर आपका Navy का एग्ज़ाम हो। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आज का जो आपका math syllabus से डाउट था वो डाउट क्लियर हो गया होगा।